नागपूर के अंबाजरी पुलिस थाना अंतरगत नोगरी का जासा देकर यूती से दुशकर्म का मामला सामने आया है जिसके बाद आरोपी के चंगुल से भागने के लिए पिडिता ने बात्रूम की छट से छलांग लगा दी जिससे वहाग हायल होगी अंबाजरी थाना में प्रकरन दर्जकर आरोपी को गिरफतार किया गया है मंगलवार को अदालत में पेश कर आरोपी पुलिस को रिमान पर लिया गया है इंटरव्यू का जासा देकर आरोपी ने यूती को पारडी बुलाया पिडित 24 वर्षिय यूती है उसे नोकरी की तलाश थी मोरभवन बस्ट्रैंड पर उसकी मुलाकात आरूपी निलेश योगेश्वर हेडाउ से हुई निलेश मजदूरी करता है उसने पिडिता को नोकरी दिलाने की हमी भरी थी निलेश ने पारडी सित एक होटल में रिसेप्शनिस पत के लिए इंटर्व्यू होने का जासा दे कर सोमबार को साम 7 बजे यूती को पारडी बुलाया यूती तय समय पर वहाँ पोची उसके बाद वहाँ उसे पुराने मकान में ले गया और वहाँ उसने यूती से दुशकर मकिया पश्चात यूती ने उसके चंगुल से बचने के लिए बातरूम की छट पर चड़ी और वहाँ से छलांग लगा दी यूती गंभी रूप से खायल हो गई है इस बीच पिडिता ने मामले की सूचना पुलिस को दी प्रकरन को गंभिरता से लेकर पुलिस मोके पर पहुची गंभिर हालत में पिडिता को मेडिकल अस्पताल में भरती कराया गया पुलिस ने आरोपी को गिरफतार कर लिया है चार तारिक को पुलिस टेशन में रिपोर्टर मतलब जो पिडिता है वो उसकी बहन के साथ पुलिस टेशन में आकर उसने रिपोर्ट दी कि 29 या 30 तारिक को आरोपी की साथ पैचान हुई और पिडित महिला और उसकी बहन खड़े थे तो आरोपी ने आकर पूचा कि मुझे जौब के लिए लड़किया चाहिए आप में से कोई इंट्रेस्टेड है क्या तो पीडिता जो है उसने कहा कि हा मुझे जौब की ज़रूर थे मुझे मिल सकती है क्या तो उसने कहा हा जरूर मिलेगी तो उसने उसका बायोडाटा और फोटो वाट्सप पे मांग लिए उसके दो तिन दिन उन्होंने बाच्चित की जौब के सिलसिले में तिन तारिक को आरोपी ने पीड़ता को गनेश पेड़ बस्टोप पे बुलाया और कहा कि भंडारा के तरफ एक होटेले वहां रेसिप्शेनिस के जौब के लिए इंटर्यू देना है हम आप पर जाएंगे और इंटर्यू देंगे वहां इंटर्यू का जाशा देकर आरोपी ने पीड़ता के साथ लेंगी का त्याचार की उसको धमकाया कि अगर तुने ये बात किसी को बताई तो जान से मार डालूंगा रात बर उसको साथ में रखने के बाद दूसरे दिन सुबे गनेश पेट बस्टोप पे लाकर छोड़ दिया और तभी उसको फिर से वही का कि अगर तु रिपोर्ट देती है या किसी को बताती है तो मैं तुझे जान से मार डालूंगा ये बात उसने अपनी बहन को बताया फिर बहन के साथ पीडिता और उसकी बहन पुलिश्टेशन में आकर रिपोर्ट दी रिपोर्ट देने के तुरंती बाद मानि उवरिश्टादीकारियों के मार डालूंगा गिरपतार किया, अभी फिलाल तो रोपी हवलात में बंद है, आगे का तपास मानी उवरिष्टा दिकारियों की मार्गदर्शिन में शुरू है। रोपी क्या नगता ता काई नम्हाँ है? ए रोपी क्या नम्हाँ है।